गुड मॉर्निंग, नमस्कार। नई दिल्ली से सुबह सुबह आपके लिए मैं ला रहा हूं एक नई सवेर पर Morning Update 21 दिसंबर 2022 के लिए। आप लोग देख ही रहे होगे क्योंकि आप लोग तो एसजीएक्स निफ्टी देखते हो, यूएस फ्यूचर्स देखते हो, सब चीज देख के ट्रेड करते हो। तो उम्मीद ऐसी लग रही है कि एक छोटा सा गैप अप हो सकता है, ज्यादा बड़ा नहीं, 35-40 पॉइंट निफ्टी में और वहीं 100-150 पॉइंट बैंक निफ्टी में, बस इससे ज्यादा बड़ा मुझे नहीं कम से कम दिख रहा। बाकी आपको दिख रहा है तो अच्छी बात है, ठीक है। दूसरी चीज, अब हमको क्या करना है वो वैसे तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, बट फिर भी मैं एक बार आपको बता देता हूं। देखिए, बैंक निफ्टी में सेल नहीं करना अभी जब तक forty three, sorry, forty two nine hundred ना टूटे। और दोस्तों निफ्टी फिफ्टी में सेल ऑन राइज है, निफ्टी फिफ्टी में सेल ऑन राइज है। क्यों? क्योंकि भाई ये याद रखना कि निफ्टी फिफ्टी ने अपना ट्वेंटी डेमा तोड़ रखा है। अब ट्वेंटी डेमा जो है वो है इसके लिए अठारह चार सौ सत्तावन, तो अठारह चार सौ पचास, अठारह चार सौ सत्तावन एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस रहेगा 18457 के करीब, 18447, 18457 वाला एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस रहेगा। और दोस्तों आपको ये बता दूं, अब यहां से सपोर्ट जो निफ्टी को है वो है लगभग अठारह एक सौ नब्बे, अठारह दो सौ, एक सौ नब्बे से अठारह दो सौ। तो इस सपोर्ट रेजिस्टेंस के बीच में ही जब तक काम कर रहा है तब तक आपको पता है कि आपको क्या करना और क्या नहीं करना। हाँ, अठारह चार सौ सत्तावन के ऊपर चलना स्टार्ट होगा तो हम कुछ ऊपर के लिए सोच सकते हैं, बट अभी ऐसा कुछ भी नजर नहीं आता दिख रहा। अब आपके अगर लेवल्स की बात करूं, सबसे पहले निफ्टी फिफ्टी के लेवल्स की बात कर लेता हूं। निफ्टी फिफ्टी के लेवल्स की बात करेंगे अगर, तो आपको ये देखिए आपके सामने मैंने निफ्टी फिफ्टी के लेवल्स रख रखे हैं। अगर अठारह चार सौ चार सस्टेन करता है और उसके ऊपर मार्केट चलनी स्टार्ट होती है तो 18447 के लिए आप प्ले कर सकते हैं। बट ये याद रखिएगा, ये अठारह चार सौ सत्ता सैंतालीस से अठारह चार सौ सत्तावन, eighteen four four seven to eighteen four five seven जो है, ये एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस रहने वाला है, बहुत बड़ा रेजिस्टेंस रह सकता है। अब यहां से अगर ऊपर मूवमेंट करती है साढ़े चार सौ के ऊपर मार्केट, तो four eighty six, eighteen four eighty six, four eighty seven तक भी आपको मार्केट दिख सकती है। बट दोस्तों अगर अठारह दो सौ टूटता है तो अठारह दो सौ टूटता है तो अठारह एक सौ बहत्तर, एटीन वन सेवन टू। और वैसे आपको मैंने बताया कि eighteen one seven one ninety two two hundred जो है एक अच्छा खासा सपोर्ट है। अगर वो टूटता है तो एटीन वन सेवन टू पर अगर कहानी रुक जाए तो बहुत अच्छा है, लगता नहीं वहां पे रुकेगी, तो eighteen one five three, eighteen one five zero भी आ सकता है।
अब बात करेंगे आ, सबसे मेन स्टॉक है रिलायंस। रिलायंस पर रखिएगा नजर, तभी निफ्टी पर आप बना के रखेंगे अपनी पकड़। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। देखिए bank Nifty vis a vis Nifty fifty एक बहुत अच्छा स्ट्रेंथ है अभी तक। अब निफ्टी में कल भी जो स्ट्रेंथ थी वो टीसीएस और रिलायंस के कारण थी, तो जो थोड़ी बहुत ताकत दिखी उसमें, मेरे को तो ताकत कल भी नहीं दिखी उसमें। अब बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं दोस्तों। बैंक निफ्टी की जब हम बात करते हैं तो bank Nifty is still buy on dips, still buy on dips. अब जब मैं बाय ऑन डिप्स कहता हूं तो मतलब सीधा सीधा बात ये समझ लो कि मैं शॉर्ट करने के थॉट्स को अपने दिमाग में भी नहीं ला रहा हूं। अब आप कहेंगे सर शॉर्ट करने के थॉट्स को दिमाग में क्यों नहीं ला रहे हैं, क्या कारण है? हालांकि अभी मुझे ये मालूम है कि 43,200 के आसपास 20 डेमा है, बट फिर भी 20 डेमा ठीक है। 20 डेमा से मैं एक बार को अगर शॉर्ट करूंगा अभी तब भी मैं 43,000 तक का ही एक नीचे का लेवल सोचता हूँ। बट अगर मुझे यहां से वाक्य में शॉर्ट करना है तो बयालीस नौ सौ बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, forty two nine hundred strong support कई बार टेस्ट हो चुका है और वो टूटा नहीं है। तो जब तक वो नहीं टूटता तब तक शॉर्ट का थॉट भी नहीं ला रहा हूं मैं। हालांकि ट्वेंटी डेमा जो है मेरा ट्वेंटी डेमा इस समय अगर मैं देखूं तो forty three thousand one ninety, one ninety two के आसपास नजर आ रहा है। तो अब मैं आपको मैं बता चुका हूं कि भाई मैं कब क्या कर सकता हूं। अभी भी स्ट्रेंथ बाकी है बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी अपनी ताकत, अपना जो पंप है वो पंप नहीं छोड़ रहा है, it is pumping like anything, और वही शायद निफ्टी फिफ्टी को अभी तक संभाल के बैठा है। चलिए खैर हम लोग बात कर लेते हैं अब एक बार को इसके लेवल्स की। अगर लेवल्स की बात करेंगे हम लोग तो दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा, लेवल्स पे जब हम बात करते हैं तो आपको बाइंग में तभी आना है जब 43,426 के ऊपर मार्केट चलना शुरू हो। तिरालीस चार सौ छब्बीस के ऊपर या तो मार्केट चलना शुरू होगा मतलब है कि सस्टेन करे, ऐसा ना हो कि गैप अप करा के करा दिया जाए और आप सोचो कि भाई तिरालीस चार सौ छब्बीस के ऊपर मार्केट खुल गई तो यहाँ से बाय कर लो। नहीं, do not do that. Sustain करना चाहिए लगभग आधा पौना घंटा, पंद्रह बीस मिनट तो करे ही करे। उसके बाद ही 43,426 के बाद आपको आएगा 43,590, 43,590, यानी कि ये लगभग लगभग आपको अगर आप देखोगे तो सवा सौ पॉइंट के करीब आपको मिल रहे हैं, सवा सौ से डेढ़ सौ पॉइंट के करीब आपको यहाँ से मिलते हैं। उसके बाद आएगा forty three six eighty nine, सौ पॉइंट अगेन, 43,804, लगभग लगभग आपको 110 पॉइंट फिर से ऊपर के लिए मिलते हैं। अब दोस्तों अगर नीचे की बात करूं तो बयालीस नौ सौ मैंने तो वैसे आपको बताया ही है, लेकिन बयालीस नौ सौ पचपन कल का लो है, तो उसके नीचे ही हम लोग कुछ सोचेंगे।
क्लिक करेंगे नीचे के लिए। लेकिन याद रखिएगा बयालीस नौ सौ पचपन से नीचे बयालीस नौ सौ पर बहुत अच्छा सपोर्ट है, बहुत अच्छा सपोर्ट है। तो वो क्या पचपन पॉइंट के लिए कोई बैंक निफ्टी को शॉर्ट करूंगा? शायद नहीं, ऐसा रिवॉर्ड नहीं है। उसके बाद आपको अगर वो टूटता है बयालीस नौ सौ तो बयालीस सात सौ के आसपास बयालीस छह सौ सत्तासी मेरा लेवल आ रहा है। तो बड़े ध्यान से बड़े तरीके से काम कीजिएगा। क्यों, अब ये भी सुन लीजिए, क्योंकि आज है बुधवार और कोई भी सुन लीजिए बड़े ध्यान से, कोई भी एक भी किसी भी कॉल को, किसी पुट को कल के लिए होल्ड करके मत जाना, चाहे एक लॉट भी है तब भी, जो भी प्रॉफिट है जो भी लॉस है वो आज ही करके काट के जाना। रीजन, क्योंकि वेडनेसडे को सबसे ज्यादा प्रीमियम मीटिंग, wednesday नाइट को सबसे ज्यादा प्रीमियम मीटिंग होती है। थर्सडे को तो आपको पता है कि सभी, सभी ऑप्शंस ने अपनी वैल्यू पर, एक्चुअल वैल्यू पे आना होता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना काफी है। आपके गुड लक बोलता हूं। इसी के साथ आप लोग, अ, से आग्रह करता हूं कि लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, पर कमेंट में जरूर बताइएगा कि कैसा लगा ये वीडियो। शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद।